हाई क्या आप जानती है कि हर छे में से एक प्रेगनेंट महिला को डाइबिटीज होता है क्या आप जानती है कि अगली प्रेगनेंसी में आपका डाइबिटीज होने का रिस्क और भी ज्यादा बढ़ जाता है और कि अगर आपको प्रेगनेंसी में कभी डाइबिटीज हुआ है तो जीवन भर आपके डाइबिटीज होने का खत्रा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है क्यों आपके डॉक्टर बार-बारी आपको सला देते हैं कि प्रेग्नेंसी से पहले आपना ब्लड शुगर कंट्रोल में करें और प्रेग्नेंसी में शुगर पता चलते ही उसको तुरं भचन में डायबिटीज होने का रिस्क है जो कि जब वो लड़की आपकी प्रेग्नेंट होगी उसके बच्चे को भी तर्स बढ़ता है इस तरीके से एक प्रेग्नेंट वुमें इस पर pregnancy में ब्लड शुगर की जाच की सला देते हैं पहला जब आपको pregnancy हो दूसरा 12 हफते के आसपास और तीसरा 24-28 हफते के बीच अगर आपका ब्लड शुगर pregnancy में सही तरीके से कंठोल ना किया जाए तो आपको high blood pressure pre eclampsia premature delivery cesarian delivery या फिर जन्म हुए इस चांद बढ़ा जाए आगर आपको प्रेगनेंसी में गावाओं पता दो तरीके से इलाज किया जा सकता है या तो आपको दवायों की जाह्यता से ब्लड शुकर कंट्रोल में लाय जा सकता है या फिर आपको insulin की जहायता से blood sugar control में लाय जा सकता है इसके साथ-साथ diabetes से जो complications हैं जैसे कि आख की रोशनी जाना, kidney पे असर पड़ना इनकी संख्या pregnancy में काफी बढ़ जाती है अगर आप पहले से diabetic हैं और आप pregnancy plan करना चाह रही हैं तो आपका HbA1C 6.5% के नीचर हैना चाहिए प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर संपर करें और उन्हें बताएं कि आप प्रेगनेंसी प्लान करना चाहते हैं प्रेगनेंसी में बहुत सारे diabetes के drugs safe नहीं हैं बहुत सारे blood pressure के drugs safe नहीं हैं प्रेगनेंसी प्लान करेंगने से अफ़ाईं आपका हैं